हेलो दोस्तों, तो आज बनने जा रहा है ब्रेड से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। जो बच्चे सब्जियां बिल्कुल नहीं खाते उनको ये नाश्ता ज़रूर बना के खिलाएं। तो यहाँ पर मैंने ब्रेड लिए हैं। ब्रेड आप चाहें तो ब्राउन भी ले सकते हैं, हमने यहाँ वाइट वाले ब्रेड यूज़ किया है। तो जितने हमने ब्रेड लिए हैं उनको इस तरीके से पीस कर लेंगे, छोटे-छोटे से टुकड़े इन सभी ब्रेड के कर लेंगे। तो ब्रेड के सभी टुकड़े हो चुके हैं। अब एक मिक्सी का ग्लास लेंगे, उसमें ये सभी पीस ऐड करेंगे, फिर इसको हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। तो ये ब्रेड क्रम्स बन गया। अब एक बाउल लेंगे, उसमें ये ब्रेड क्रम्स ऐड करेंगे। फिर इसमें हम एक कप सूजी ऐड करेंगे। सूजी ये बारीक वाली है। अब इसमें हम तीन से चार चम्मच बेसन यूज़ करेंगे। फिर इसमें कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। साथ में ही यहाँ पर पत्ता गोभी कद्दूकस करके ऐड करेंगे। दो टमाटर यहाँ पर कटे हुए हमने यूज़ किए हैं। दो से तीन हरी मिर्च ऐड की हैं। ढेर सारा हरा धनिया ऐड किया है। अब इसमें हम गरम मसाला, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, चाट मसाला और साथ में चिली फ्लेक्स, तो ये सभी चीज़ें ऐड करके इन सभी को मिक्स कर लेंगे। तो ये सभी चीज़ें मिक्स करने के बाद अब इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए और जो सब्जियां ऐड की हैं उसमें अच्छे से मॉइस्चर छूट जाए। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है। जो भी हमने सब्जियां ऐड की हैं उसी के मॉइस्चर से ये गीला हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसे एक डो फॉर्म में तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पर सभी सब्जियाँ ऐड की हैं, आप चाहें तो और भी सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, जैसे कि शिमला मिर्च, गाजर। अब इसमें हमने दोनों हाथों पे ऑयल लगा के इस तरीके से टिक्की जैसा शेप दे दिया है। इसी तरह से हम आपको एक और नाश्ता बना के दिखाते हैं। दूसरा नाश्ता भी हमने इसी टिक्की के शेप में बना लिया है। तो नाश्ता सेकने के लिए तैयार है। अब दूसरी तरफ हमने कढ़ाई गरम होने के लिए रख दी है। इसमें हमने ऑयल ऐड किया है। हमने यहाँ पर सरसों का ऑयल ऐड किया है। आप चाहें तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गरम होने के बाद जो ये टिक्की बनाई है वो इसमें हम ऐड कर देंगे।
और इनको हल्का गोल्डन होने तक सेकेंगे। इनको बहुत जल्दी नहीं पलटना है, जब नीचे साइड सिक जाए तभी आप इनको पलटें, क्योंकि ये टूट भी सकती हैं, क्योंकि ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो ये हल्का गोल्डन हो चुका है, अब इसको हम निकाल लेंगे। तो आप टिश्यू पेपर पे निकालिए जिससे कि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो इस तरीके से ये bread ka nasata बनके तैयार हुआ है। इसको आप हरे धनिया की चटनी के साथ या सॉस के साथ भी खा सकते हैं। ये नाश्ता बहुत ही कुरकुरा क्रिस्पी बनके तैयार हुआ है। अगर हमारी ये नाश्ते की रेसिपी आप सभी लोगों को पसंद आए तो video को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं फिर से न्यू video के साथ।